पूछे जाने की संभावना बहुत जादा है वानिकी वाला चेप्टर केवल आर्थिक सर्वेक्षन के दृष्टी कौन से ही नहीं जो आपका 36 गर्ष सामान्य अध्यान है जो जनरल इस्टेडी है उसके भी बहुत सारे फैक्ट आपको यहाँ पर पढ़ने के लिए मिलेंगे तो एकदम ध्यान दे करके समझना अच्छा आप मैं से कुछ इस्टूड़न नीचे यूट्व में कमेंट करके बोल रहे थे कि सर आर्थिक सर्वेक्षन के वीडियो पहले वीडियो के कमपरिजन में काफी लंबे बन रहे है काफी लंबे टाइम डिउरेशन के वीडियो आप अपलोड कर रहे है इतना लंबा वीडियो कोई भी देखने के लिए नहीं देखता अब देखिए पहले क्या होता था कि मेरे पास wide board था wide board में मेरे पास जितना space होता था उतनी चीजों को मैं आप लोगों को explain करता था और केवल वही चीजे explain करता था जो कि exam point of view से important है अभी है digital board तो मेरे पास भरपूर space है और इसमें मैं हमारी आर्थिक सर्वेक्षन की book के सारे notes यहाँ पर आपको explain करता हूँ और जादा से जादा चीजे आपको बताने के लिए देखता हूँ ताकि जो हमारा आर्थिक सर्वेक्षन का book है उसके भी सारे facts आपको clear हो जाए लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है कि lectures काफी लंबे बन रहे है तो मैं video के time duration को short कर दूँगा जो बहुत ज़्यादा important होंगे केवल उन्ही facts को शामिल करूँगा तो नीचे comment करके बता दीजेगा कि video का length लंबा रखना है या छोटा रखना है अब ये जितने भी data हम पढ़ रहे है ना ये सब हमारे इस आर्थिक सर्वेक्षन के book का सारा notes आपको यहाँ पर इसमें जितना भी चीज़ लिखी हुए हो सारा चीज़ हम explain कर रहे है हमारे आर्थिक सर्वेक्षन का video series इसी book से चल रहा है ठीक तो नीचे comment करके बता दीजेगा कि आपको लंबा वीडियो चाहिए कि short वीडियो चाहिए पहले के वीडियो सही बात है पहले के जो वीडियो है वो 30-40 मिनट के होते थे अभी के जो आर्थिक सर्वेक्षन के वीडियो है वो एक घंटे से उपर जा रहे है ठीक है तो लंबा वीडियो चाहिए कि short वीडियो चाहिए ये नीचे comment करके बता दीएगा ठीक देखिए CGPSC का e-part चाला का 36 गड़ आर्थिक सर्वेक्षन 2023-2024 और 36 गड़ एवन केंद्री बजट 2024-2025 का बुक मार्केट में अविलेबल है इस बुक को आप अपने नजदीकी बुक डिपा में जाकर के ले सकते है साथ इसाथ आप हमारे मोबाइल एप CGBooksCart में भी जाकर के इस बुक को ऑनलाइन ओर कर घरों में Free Home Delivery Service के माध्यम से मंगा सकते है हम जो हमारा जो 36 गड़ आर्थिक सर्वेशन का वीडियो सीरीस चलो गहा है उसका complete notes आपको इस बुक में मिल जाएगा ठेक चलिए टोपिक पर आते ध्यान दीजेगा अध्याय आठ वानिकी सबसे पहले है वानिकी का 36 गड़ के GSDP में भागीदारी वित्तिय वर्ष 2023-2024 के लिए इस्तिर कीमतों पर इस्तिर कीमतों पर 36 गड़ के GSDP में वानिकी छेत्र का भागीदारी कितना है ध्यान दीजेगा वानिकी छेत्र अगर हम हमारे 36 गड़ के GSDP G S D P का आकार देखे तो वो है आपका 3,21,944 करोड रुपए इस 3,21,944 करोड रुपए में से 8,72,441 रुपए की भागीदारी इस वानी की छेत रखी है अगर आप परसेंटेज की बात करें तो 36 गड़ के कुल G S D P में 2,88% की भागीदारी इस वानी की छेतर की है और वृद्धी की बात करें तो अभी बात हम यहाँ के क्या पड़ रहे है 2023-24 इसके पिछले सार 2022-23 की तुलना में 2023-24 में इस वानी की छेतर में टोटल 1.80% की वृद्धी दर्ज की गई है पिछले वृद्धी वर्ष की तुलना में इस 2023-24 में 1.80% की वृद्धी दर्ज की गई है यह दोनों परसेंटेज को याद रखिएगा इस आकड़े को याद नहीं रखना चाहते कोई बात नहीं इस सेक्टर से उतना कोश्चन पूछा भी नहीं जाता याने कि आपके रुपीज से कम से कम परसेंटेज को याद रखिएगा कि योगदान कितना प्रतीशा था 2.88% और वृद्धी कितने परसेंट की हुई है 1.80% की वृद्धी दर्ज की गई है ठेक, नेक्स्ट देखिए नेक्स्ट है वन एवं जलवायू परिवर्तन विभाग प्रशासनिक प्रतिवेदन 2022-23 अभी जो हम आकड़े पढ़ने वाले है ये वन एवं जलवायू परिवर्तन विभाग के प्रशासनिक प्रतिवेदन के आकड़े है और ये आकड़े काफी इंपॉर्टेंट है इससे question पूछे जाने की संभावना रहेगी 36 गड़ राज्य वन वर्गी करण एक द्रिष्टी में यानि कि 36 गड़ राज्य में जो वनों का वर्गी करण किया गया है उसकी बात हो रही है सबसे पहला वर्गी करण है वैधानिक या फिर प्रशासनिक या फिर कानूनी वर्गी करण ठीक है वैधानिक प्रशासनिक या कानूनी वर्गी करण अब इस वर्गी करण में है आरक्षितवन संरक्षितवन और अवर्गी करितवन आरक्षितवन, सनरक्षितवन, अवर्गीकृतवन वनों का वर्गीकरण वैधानिक यानि की कानून के द्वारा जो वनों का वर्गीकरण किया गया है उसकी बात हो रही है तो ये वर्गीकरण क्या है? आरक्षितवन, सनरक्षितवन और अवर्गीकृतवन अब ध्यान से समझना, आरक्षित 1 क्या हो रहा है, यहाँ पे कानून की बात हो रही है, ऐसा 1 छेत्र जो की शाषन द्वारा बनाए गए कानून के आधार पर पूर्णतह प्रतिवंधित होता है, आरक्षित 1 कहलाता है, ठीक है, रिजर्ड फॉरिष्ट, ऐसा 1 छेत्र जो की शाषन के द्वारा बनाए गए कानून के आधार पर आणशिक रूप से प्रतिवंधित होता है, यह कहलाता है आपका समर्खित 1, और आववर्गी क्रित 1 ऐसा 1 छेत्र जिसमें कोई भी कानूनी प्रतिवंध नहीं रहता, आववर्गी क्रित 1 कहलाता है, ठीक, इसका मायनी क्या है आरक्षित वन ऐसा वन छेत्र जो की कानून द्वारा बनाये गए जो की शाशन द्वारा बनाये गए कानून के आधर पर पूर्णता प्रतिबंधित होता है इस पर किसी भी प्रकार का कोई भी मानवी हस्तचेप नहीं किया जा सकता कोई भी मानवी हस्तचेप इसमें नहीं किया जा सकता याने कि जो आम इंसान है इस छेत्र में किसी भी प्रकार का कोई भी गतिविधी नहीं कर सकता है। दूसरा होता है संड़क्षित वन ऐसा वन छेत्र जो की शाशन द्वारा बनाये गए कानून के आधार पर आंशिक रूप से प्रतिबंधित होता है। तो यहान वर्गी क्रित वन जिसमें किसी प्रकार का कोई भी मानवी हस्तकेप नहीं होता। जैसे कि आपके गाव दिहात में बहुत से ऐसे जंगल होते हैं, जहाँ पर गाव के लोग जा करके अपने लिए जलाव लकडी कलेक्ट करके ला सकते हैं, वहाँ पे किसी प्रकार का कोई भी मानवी हस्तचेप नहीं होता, आरक्षितवन जैसे कि टाइगर रिजर्वर, कम्प आरक्षितवन की बात करें, तो 24,036.1% एरिया समरक्षितवन के अंतरगत आता है, और अवरगी क्रितवन की बात करें, तो 9,954.1% एरिया अवरगी क्रितवन के अंतरगत आता है, ठीक है, तो हमारे 36 गड में सरवादिक छेतरफल किसका है, इस आरक्षितवन का है, जिसमे मानवी हस्तचे पूर्णता प्रतिबंदित है अगर सभी को हम टोटल करेंगे तो ये है 69,742.40 वर्ग किलोमिटर जो की है गौवर्मेंट का recorded forest area ये recorded forest area क्या होता है आगे आपको explain करूँगा ठीक है तो ये है recorded forest area गौवर्मेंट के दस्तावेजों के आधार पर इतना 1.16 हमारे 36 गड़ में मौझूद है अगर percentage की हिसाब से बात करें तो इस 69,772.40 वर्ग किलोमिटर में से आपका 43.13 प्रतिशत area आरक्षित वन है जबकि 40.22 प्रतिशत area सनरक्षित वन है और 16.66 प्रतिशत area ये आवर्गिक्रित वन है 69,772 वर्ग किलोमिटर में से 43.13 प्रतिशत area आरक्षित ठीक है आपका 40.22 प्रतिशत area सनरक्षित और 16.66 प्रतिशत area आपका आवर्गिक्रित है ठीक Next वर्गिकरंड देखिए next है वनस्पत्ति या वनों के प्रकार के आधार पर वनस्पत्ति या वनों के प्रकार के आधार पर एक होता है मिस्रित वन एक होता है साल वन एक होता है सागोन वन और एक है कार्य अयोग्य वन कई जगा कार्य अयोग्य वन लिखाव मिलता है, कई जगा इसके जगा बांस लिखाव मिलेगा, ठीक है, बैंबू, बांस, तो हमारे प्रदेश में मिस्त्रित वनों का छेत्र फल, जिसमें हर प्रकार की वनस्पतियां उस पे होती है, हर प्रकार की वनस्पतियां इस वन छेत अगर इसको भी हम जोडेंगे तो 69,772.4 शुन्य वर्ग किलोमेटर एरिया आपको मिलेगा तो 36,018.38 वर्ग किलोमेटर एरिया मिस्रित वन है तो 36 गड़ में किस प्रकार की वनस्पत्य सरवादिक है आपका मिस्रित वन की साल वन क्या है साल जीसे कहा जाता है सरई हमारे प्रदेश का राजिकी व्रिक्ष है आपका सरई 36 गड़ में साल वनों का दीब किसे कहा जाता है 36 गड़ में साल वनों का दीब कहा जाता है आपके बस्तर को ठीक तो इसे याद रखना मिस्त्रीत वन, साल वन, सागोन वन और कार्य अयोग्य वन अगर percentage के हिसाब से बात करे तो इस कुल वन छेत्र का recorded forest area का 43.52% area 43.52% area मिस्त्रीत वन है 40.56% area साल वन है 9.42% area सागोन वन है जबकि 6.50% area ये कार्य अयोग्य वन है सभी को add करेंगे तो टोटल हो रहा है आपका 100% तीसरा ध्यान दीजेगा next है वन्य प्राणी संरक्षित छेत्र ये बहुत important है वन्य प्राणी संरक्षित छेत्र हमारे 36 गड़ में जो जिस छेत्र में वन्य प्राणीों का संरक्षित किया जा रहा है उसकी बात हो रही है हमारे 36 गड़ में कुल तीन नैशनल पार्क है राश्चिय उद्यान है तीन टाइगर रिजर्व घोसित है वन्य प्राणी अभ्यारण्यों की अगर हम बात करें तो वन्य प्राणी अभ्यारण्यों की संख्या है 11 century बायोस्वेर रिजर्व की बात करें तो एक है आपका अचानक मार और हाथी रिजर्व दो है अब यहाँ पर दो क्यों है confusion हो रहा होगा आगे आपको इसका explanation मिल जाएगा आपको एक ही पता है लेमरू elephant reserve और एक है उसको आगे हम देखेंगे यह आपके जो वन्य विभाग का प्रशासनिक प्रतिवेदन है ना यह सारे आकड़े उससे लिए गए है तो यहाँ पर हाथी रिजर्व दो है अगर कभी से कोई question आता है तो दावापति लगाने के लिए सीधा प्रशासनिक प्रतिवेदन को हम source ले सकते है तो छेत्रफल अगर हम देखे तो यह जितने भी वन्य प्राणी संदक्षित छेत्र है राष्टिय उद्यान, टाइगर रिजर्व, वन्य प्राणी, अभ्यारेंडे, बायोस्फियर रिजर्व, हाती रिजर्व इनके अंतरगत टोटल 13306.457 वर्ग किलोमीटर एरिया आता है 13306.457 वर्ग किलोमीटर एरिया इस आपके वन्य प्राणी संदक्षित छेत्र के अंतरगत आता है काफी इनके पूछा जाएगा कि हमारे 36 गड का कितना छेत्र फल वन्य प्राणी संदक्षित छेत्र के अंतरगत आता है तो 13306.457 वर्ग किलोमीटर एरिया अगर परसेंटेज की बात करे तो टोटल 22 दसमलो 22 दसमलो 26 प्रतीशत एरिया वन्य प्राणी संदक्षित छेत्र के अंतरगत आता है एक्जाम में पूछा गया प्रशन है ठीक है ये एक्जाम में आया हो प्रशन है पुछा जाएगा कि 36 गड़ का कितना प्रतीशत छेत्र वन्य प्राणी संदक्षित छेत्र के अंतरगत आता है तो 22 दसमलो 26 प्रतीशत एरिया वन्य प्राणी संदक्षित छेत्र के अंतरगत आता है वर्ग किलोमीटर में 13306.457 वर्ग किलोमीटर ठीक है, next देखिए, next है, 36 गड़ में वनों की इस्थिती, भारतिय वन इस्थिती रिपोर्ट, Indian State Forest Report 2021 के अनुसार, ये जो आपका ISFR रिपोर्ट है, ये दो साल में एक बर पब्लिश होता है, last रिपोर्ट आया था ISFR 2021, जो की जनवरी 2022 में पब्लिश हुआ था, नया रिपोर् आया नहीं है, ठीक है, जैसे ये रिपोर्ट आयेगा, तो यूट्यूब पर इसका अलग सेपरेट वीडियो बना दूँगा, हर दो साल में एक बार ये रिपोर्ट पब्लिश होता है, ठीक, 36 गड़ का भागोलिक शेत्रफल की अगर हम बात करें, तो 36 गड़ का भागोलिक शेत्रफल है 3192 वर्ग किलो मेटर, जिसमें वनावरण है 55,000, 55,717 वर्ग किलो मेटर, वन शेत्रफल है 69,816 वर्ग किलो मेटर, और व्रिक्षावरण है 5,355 वर्ग किलो मेटर, अब देखिए, यहाँ पर वनावरण लिखा हुआ है, वन शेत्रफल लिखा हुआ है, और व पर करता है हमारे 36 गड़ के कुल भौगोलिक शेत्रफल का 41.2 एक प्रतिशत एरिया क्या है वनावराण है अगर आम वन शेत्र की बात करें यहाँ पर ध्यान देना वन शेत्रफल यहाँ पर recorded forest area की बात हो रही है recorded forest area अभी recorded forest area क्या है आगे आपको explain करता हूं देखिए recorded forest area है 69,816 वर्ग किलोमेटर जो की 36 गड़ के कुल भौगोलिक शेत्रफल का 44.25 प्रतिशत एरिया कवर करता है और तीसरा है व्रिक्षावरण जो की 5,355 वर्ग किलोमेटर एरिया में इसका विस्तार है 36 गड़ की कुल भौगोलिक शेत्रफल का 3.916 प्रतिशत एरिया इस व्रिक्षावरण जयाने की 3 कवर के अंतरगत आता है ठीक भारतिय वर्ण इस्तिती रिपोर्ट 2021 में पिछली रिपोर्ट की तुलना में 36 गड़ के वनावरण में फोरेश्ट कवर में 106.03 वर्ग किलोमीटर परसेंटेज में 0.19 प्रतिशत की वृद्धी दर्जकी गई है ठीक अब यहाँ पर आपको 2-3 वर्ड यहाँ पढ़ने के लिए मिल रहा होगा एक है आपका वनावरण एक है वनचेत्र और एक है आपका वरिक्षावरण ठीक इ अभी लिखित वन चेत्र याने की रिकॉर्डेड फोरेश्ट एरिया एक होता है वनावरण और एक होता है आपका वरिक्षावरण वरिक्षावरण याने की ट्री कवर वनावरण याने की फोरेश्ट कवर और यह है रिकॉर्डेड फोरेश्ट एरिया इनमें अंतर है अंतर क्या है? recorded forest area अभी लिखित याने की लिखा हुआ ऐसा वनचेत्र जो की कानून के नियम अधिनियम के अनुसार वनचेत्र घोशित किया गया है government record के हिसाब से ये क्या होता है? ये राज्यशाशन के कानून तथा नियम अधिनियम के आधार पर राज्यशाशन ठीक है? हर एक अलग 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 पैमाना होता है वनचेत्र घोशित करने का नियम अधिनियम के आधार पर जो है वनचेत्र घोशित किया जाता है याने कि government के record के आधार पर government दस्तावेच के आधार पर कोई छेत्र आपका वनचेत्र घोशित किया जाता है ठीक और ये जो आपका वनावरन और विक्षावरन है ये ISFR अपर इस एफ आर रिपोर्ट के ऊपर डिपेन्ड करता है ये व्यानिक तरीके से कितना वनोगा आवरण है उस आधार पर ये वनावरण और विक्षावरण के डाटा पपपलिश होते है ये गौर्यमेंट ने अपने राज्ये में किसी छेत्र को वन छेत्र घुसित किया है तो यह गौवर्मेंट का डाटा है ठीक है जबकि जो वनावरन और व्रिक्षावरन है यह हर दो साल में ISFR रिपोर्ट पबलीश होता है जिसमें सैटेलाइट इमेज के माध्यम से यह रिपोर्ट आते है ठीक और यह जो वनावरन और व्रिक्षावरन है अगर हम किसी एक आम इंसान से पूछे कि जंगल किसे कहेंगे तो उसके मुझ से आपको सीधे साधान सब्दों में सुनने के लिए मिलेगा कि ऐसा भूभाग ऐसा जमीनी छेत्र जो की बहुत सारे पेड़ पौदों से घिरा हुआ है यह जंगल है common person यह ही जवाब देगा लेकिन देखिए यहाँ पर व्रिक्ष मतलब पेड़ पौधे और वन मतलब यहाँ पर भी पेड़ पौधे होंगे तो वनावरन और व्रिक्षावरन इसे classified क्यों किया गया यह depend करता है pre canp density पर ठीक है pre canp density हिंदी में इसे कहा जाता है व्रिक्षो का सघन मंदपा कार आवरन मंदपा कार आवरन मंदप जो की आप किसी शादी में गए होंगे तो वहाँ पे tent house के दोरा मंदप लगा जाता है मंदप के नीचे छाव होता है तो व्रिक्षो का ऐसा जाल व्रिक्ष जो की बहुत पास-पास में रोपित होते है और उनकी शाखाएं इ व्रिक्षो का सघन मंदपा कार आवरन और इसके आधार पर वनावरन और व्रिक्षावरन डिसाइड के जाता है सेटलेट इमेज के माध्यम से माल लीजिए किसी एक भूभाग का सर्वे किया जा रहा है सेटलेट इमेज के माध्यम से और उस भूभाग के उस भूभाग के दस प्रतीशत से अधिक छेत्र में या फिर एक हेक्टेर से अधिक छेत्र में यहाँ पर विक्षोगा क्या है सघन मंडपाकार आवरण है तो उसे वनावरण के अंतरगत रखा जाता है वनावरण के अंतरगत वही पर ऐसा भूभाग जहाँ पर आपके सैटिलाइट इमेज क माद्यम से सर्वे किया जा रहा है और वहाँ पर दस प्रतीशत से कम छेत्र में या एक हेक्टेर से कम छेत्र में यहाँ पर विक्षोगा सघन मंडपाकार आवरण है तो उसे विक्षावरण के अंतरगत काउंट किया जाएगा विक्षावरण के अंतरगत ठीक है विक्षा अगर किसी भुभाग का सर्वे किया जा रहा है और उस भुभाग के कुल छेत्र के 10 प्रतीशत से अधिक हिस्से में व्रिक्षो का सघन मंदपाकार आवरण है या एक हेक्टेर से अधिक भुभाग में व्रिक्षो का सघन मंदपाकार आवरण है तो उसे वनावरण के जावरन है ये किसी नियम अधीनियम या किसी कानून के उपर निर्भर नहीं करता ये सैटेलाइट इमेज के द्वारा जो जनरेट किया गया जो वैज्ञानिक पद्धति से जो आकड़े है उस पर डिपैंड करता है और वहीं पर जो अभिलिखित वनचेत्र है ये इस्टेट गवर्मेंट का डाटा होता है ठीक है इस्टेट गवर्मेंट का डाटा होता है इस्टेट गवर्मेंट के कानून और नियम अधीनियम के आधार पर किसी छेत्र को वनचेत्र गोसित कर दिया है ठीक है वनचेत्र गोसित कर दिया है इतने पूरे भूभाग को इसने वनचेत गोषित करके रखा है ये क्या है ये किसी भी ट्रीक एनपी डेंसिटी या व्रिक्षो के सघन मंदपाकार आवरण के ओपर डिपेंड नहीं करता इसमें भले व्रिक्षो का आवरण कम क्यों ना हो अगर राज्य शाचन ने इस पूरे भूभाग को वनच्छेत्र गोषित कर गौर्मेंट का आकड़ा है उनसट हजार आटसो सोला वर्ग किलोमेटर ठेक है आई इस एफर रिपोर्ट का और देखिए यहां पर आपको रिकॉर्डेट फॉरेस्ट एरिया उनसट हजार आटसो सोला वर्ग किलोमेटर दीख रहा है और वहीं इस से पहले आपको दीख र रिपोर्ट के आकड़ है तो दोनों आकड़ों में थोड़ा बहुत आपको अंतर देखने के लिए मिलेगा तो गौर्मेंट के रिकॉर्ड के हिसाब से हमारे 36 गड़ में 69,816 वर्ग किलोमेटर एरिया में 1 छेत्रफल है जो कि कुल भागोलिक छेत्रफल का 44.25 प्रतिशत एर एरिया कवर करता है और अगर ट्री कवर की बात करें तो 5,355 वर्ग किलोमेटर एरिया में ट्री कवर है जो एकुल भागोलिक छेत्रफल का 3.96 प्रतिशत एरिया कवर करता है ठीक देखिए छेत्रफल के आधार पर सरवाधिक वनावरण यानिकी फॉरेश्ट कवर जो सेट पर है अरुनाचल प्रदेश 6,431 वर्ग किलोमेटर एरिया थर्ड नंबर पर है हमारा 36 गड़ 55,717 वर्ग किलोमेटर एरिया याद करने में दिक्कत नहीं होगा मध्य प्रदेश 55,000 अरुनाचल प्रदेश 66,000 और 36 गड़ 55,000 दस-दस हजार का डिफरेंस है और वहीं पर अगर हम छेत्रफल के अनुसार सरवाधिक वन छेत्र यानि कि यहाँ पिर रिकॉर्द फॉरेश्ट एरिया इस्टेट गभुर्द मेंट की डाटा की बात हो रही है यहाँ पिर शेटेटिलेट इमेज की डाटा की बात हो रही है तो जो state government के दोरा जो recorded forest area के data जारी के जाते है उस आधार पर सरवादिक शेत्रफल है मध्यप्रदेस में, recorded forest area का, second number पर है महराष्ट, मध्यप्रदेस 94,000, देखे, satellite image से 77,000 लिया गया है, जबकि government दावा कर रही है कि 94,000 वर्गी किलोमेटर के आसपस area हमारा recorded forest area है, महराष्ट में है 61,952 वर्ग किलोमेटर area, उनिसा में 61,204 वर्ग किलोमेटर area और 36,000 गड़का है 69,816 वर्ग किलोमेटर area, अब ध्यान दीजेगा, अगर प्रश्ण पूछा जाएगा, कि 36,000 गड़का वन छेत्रफल कितना है, तो आपको answer लेना है 55,717 वर्ग किलोमेटर, 55,717 वर्ग किलोमेटर, 36 गड़का वन छेत्रफल है, ठीक है, वन छेत्रफल है, जब तक question में अभी लिखित शब्द नहीं जुड़ेगा, अभी लिखित या English में देखिएगा, जब तक जो है recorded शब्द नहीं जुड़ेगा, कि 36 गड़का अभी लिखित वन छेत्रफल कित इतना है, ये शब्द जब तक नहीं जुड़ेगा, तब तक आप इस आख्रे को नहीं लेंगे, अगर simple question आ रहा है, देखिए वन आवरण पूछेगा या वन छेत्रफल पूछेगा, केवल simple question आ रहा है कि 36 गड़का वन छेत्रफल कितना है, या 36 गड़का वन छेत्रफल कि ऐसे ही ranking में, प्रशन पूछा जाएगा कि 36 गड़का वन आवरण के आधार पर देश में इस्थान कौन सा है, तो answer होगा 3, अगर वहीं पर question पूछ रहा है कि 36 गड़का recorded forest area या अभिलिखित वन छेत्र के आधार पर उसका rank या इस्थान कितना है, तो उसका answer होगा 4, अगर अभिलिखित और recorded शब्द question में आ रहा है, तब की बात है, ठीक, देखिए, आर्थिक सर्वेक्षन में लिखा हुआ मिलेगा आपको, चीक कि 36 गड़ वनावरण के आधार पर देश में तीसरे इस्थान पर है, और वन छेत्रफल के आधार पर देश में तीसरे इस्थान पर जबकि आपके वन छेत्रफ के आधार पर देश में चौथे इस्थान पर है, गवर्मेंट के ओफिशल इकोनाविक सर्वे, वानिकी वले चेप्टर के पहले पेज के पहले परग्राफ में लिखा हुआ है, और एक्जाम में question पूछा गया कि 36 गड़ वन छेत्र के आधार प लेकिन PSC ने उसे नहीं माला, उसके आधार पर वनावरन और वन छेत्र, दोनों के आधार पर 36 गड़ तीसरे इस्थान पर है, इसलिए आपको बोल रहा हूँ कि वनावरन पूछे या वन छेत्र पूछे, आपको ये आकड़ा लेना है, रैंकिंग में तीसरा और छेत्र फ रिक्षा में वन छेत्र, फॉरेश्ट एरिया के आधार पर 36 गड़ देश में तीसरा बड़ा राज्य उत्तर लिया गया है, अतहा आयोग के उत्तर के आधार पर वनावरन या वन छेत्र दोनों में 36 गड़ तीसरा बड़ा राज्य होगा, ठीक है, नेक्ट देखिए, 36 सघंता के आधार पर, कहीं आप देखेंगे एकदम dense forest है, एकदम सघं है, वहाँ पर जो व्रिक्षो का रोपन है, एकदम पास-पास में किया जाता है, और उनकी शाखाएं एकदम फैली हुई होती है, वो कहलाता है अत्यंत सघंवन, दूसरा होता है सामान में सघंवन, या तो हमारे 36 गड़ में अत्यंत सघंवन का चेत्रफाल है, 7068 वर्ग किलोमेटर, सामान में सघंवन का चेत्रफाल है 32,289 वर्ग किलोमेटर, और खुला वन का चेत्रफाल है 16,370 वर्ग किलोमेटर, सभी को एड़ करेंगे तो 55,770 वर्ग किलोमेटर एरिया है, परसेंटेज अगर हम ध्यान दे, तो 36 गड़ में सरवाधिक, 36 गड़ में सरवाधिक किस प्रकार के वन है? 36 गड़ में सरवाधिक जो है, ये सामान्य सघन वन है, क्या है? सामान्य सघन वन है, 22,000 आपका 32,279, 23,87%, ठीक, देखे, recorded forest area, अगर हम आर्थिक सरवेक्षण की बात करें, तो आर्थिक सरवेक्षण में आपका 69,772 वर्ग किलो मेटर दिया गया है, और भारती वन स्थिती रिपोर्ट 2021 की बात करें, तो 69,816 वर्ग किलो मेटर है, आपको यहां पर मैं दोनों आकड़े पढ़ा 36 गड़ में 18 जिलो में सरवाधिक वनावरण, जैसे कि मैंने आपको बताया, जो ISFR रिपोर्ट 2021 आया है, और यह जो ISFR रिपोर्ट है न, यह जनगड़ना, जनगड़ना, 2011 के समय, 2011 के समय, 36 गड़ में जो जिलो की संख्या थी, उसके आधार पर है, 36 गड़ में जिलो की संख्या के आधार पर, अभी जनगड़ना 2021 के आकड़े आ जाने चाहिए थे, अभी वर्तवार में हमारे 36 गड़ में जिलो की संख्या है 33, लेकिन इसमें आकड़ा दिया गया है 18 जि आजने चाहिए थे, लेकिन 19-20 में कोरोना का टाइम आ गया, फिर elections आ गये, जगा जगा पर विधान सभा चुना हुए, जगा जगा पर अभी आपके लोग सभा चुना हुआ पूरा भारत भर में, तो यह सारा चीज अभी ठंडे बस्ते में चले गया है, जल्द ही जो है आप के जनगर्णा के आकड़े आ सकते हैं, अभी तो जन जाती जनगर्णा पर भी विचार चल रहा है, जाती आधार पर जनगर्णा पर विचार चल रहा है, वो बात का विशे है, तो यहां पर ध्यान देना, 18 जिलो के आधार पर 36 गड़ में सरवाधिक वनावरण की बात हो र वनावरण में सरवादिक वनावरण सरगुजा में है, 7110 वर्ग किलोमेटर, इस सरगुजा 18 जिलो की बात हो रही है, इस सरगुजा से प्रिथा खोकर के सूरजपूर और बलरामपूर जिला अस्तित्त में नहीं आया था, वर्ष 2011 में, ठीक है, बीजापूर, बीजापूर के बीजापूर में 6,538 वर्ग किलोमेटर एरिया में वनावरण है, जबकि दंतेवाड़ा के 4,473 वर्ग किलोमेटर एरिया में वनावरण है, इस दंतेवाड़ा से प्रिथा खोकर के सुकमा जिलास्तित्त में नहीं आया था, तो दंतेवाड़ा और सुकमा इतने बड़े भ संटेज की हम बात करें तो नारायनपूर जिले के कुल भौगोलिक शेत्रफल का 81.61 प्रतिशत एरिया में आपका वनावरण का वित्रण है वनावरण प्रतिशत है बीजापूर जिले के कुल भौगोलिक शेत्रफल का 76.65 प्रतिशत एरिया में वनावरण है और कोरिया जिले के 62, 62, 61, 6 प्रतिशत एरिया में आपका वनावरण है, देखिए, नारायनपूर, वीजापूर, कोरिया, कोरिया जिले से प्रिथा कोकर के मनेंदरगण, चीरमीरी, भरतपूर, जिला अस्तित में नहीं आया, अठ्था जिले की बात हो रही है, ठीक, अगर 6 रफल और हम वनावरण प्रतिशत है, ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है, 36 गडवन इस्थिती रिपोर्ट में 36 गड़ की इस्थिती और रैंकिंग, यानि कि अलग-अलग डाटा दियेगा है, आप CGPSCE पाटशाला यूट्यूब चैनल में, अगर आप यूट्यूब पे जा अब यहाँ पर किवल आपको रैंकिंग बता रहा हूँ, ठीक है, आपको दो वीडियो बना हुआ है, ISFR रिपोर्ट 2021 का, जिसमें भारत के विभिन राज्यों में वनों की इस्थिती और 36 गड़ के जिलों में वनों की इस्थिती को काफी अच्छे से explain किया गया है, वहाँ वरण वृद्धी प्रतीशत की बात करें, यह चेत्रफल है और यह प्रतीशत है, वनावरण वृद्धी की बात करें, यानि कि पिछले रिपोर्ट की तुलना में, वनावरण वृद्धी का मतलब पिछले रिपोर्ट यानि कि जो पिछला रिपोर्ट आया था, 2021 से पहले क साथवे इस्थान पर है व्रिक्षावरंड के मामले में टॉप में है महराष्ट चतिजगर साथवे इस्थान पर है व्रिक्षावरंड प्रतिशत वृद्धी के मामले में केरल फर्ष्ट पर है चतिजगर तिसरे इस्थान पर है बास धारी छेत्रफल वर्ग किलोमेटर में ह हमारा चतिस गड़ यानि कि जो बास का रोपन जो किया जा रहा है, बास धारीच चेत्र में मध्य प्रदेश टॉप में है, हमारा चतिस गड़ देश में छटवे इस्थान पर है, कार्बन श्टॉक, मिलियन टन, इसमें टॉप में अरुनाचल प्रदेश है, चतिस गड़ देश में तिसरे इस्थान पर है, टाइगर रिजर्व वनावरन छेत्रफल, यानि कि पूरे भारत भर में जो टाइगर रिजर्व है, उसमें सरवादिक वनावरन नागारजुन स्री सरीलम आंधर प्रदेश का है, और हमार चतिस गड़ का इंदरावती टाइगर रिजर्व देश में तिसरे इस्थान पर है, टाइगर रिजर्व वनावरन प्रतिशत में पूरे भारत भर का अरुनाचल प्रदेश का पके टाइगर रिजर्व टॉप में है, हमारा 36 गड़ का अचानक मार, percentage के मामले में second number पर है, और Tiger, Corridor, One Hour and 6 रफल में, कानहा, नवेगाव, नगजीरा, तडोबा, इंद्रावती, ये top में है, हमारा 36 गड़ का इंद्रावती, इसी का हिस्सा है, ठीक है, तो अगर एक एक का detail explanation चाहिए, तो इस CGPACE E-Partial ISFR Report 2021 को जा करके थोड़ा सा अच्छे से देखिएगा, ठीक है, next देखिए, next है, 36 गड़ के Tiger Reserve, हमारे 36 गड़ के जो तीन Tiger Reserve है, उसमें वनावरण का छेत्रफल क्या है, अगर हम बात करें, अचानक मार Tiger Reserve की, अचानक मार Tiger Reserve का छेत्रफल है, 936 वर्ग किलोमेटर एरिया, इस 936 वर्ग क क्या है, ये वनावरण है, परसेंटेज की बात करें, तो कुल छेत्रफल का 95.63 प्रतिशत एरिया वनावरण है, जिसमें पिछले रिपोर्ट की तुलना में, 7 वर्ग किलोमेटर का यहां पे जो है, आपका कमी दर्ज किया गया है, इंद्रावती जिसका छेत्रफल है, 2922 व में क्या है, वनावरण है, इसमें 64 वर्ग किलोमेटर की विद्धी दर्ज की गई है, और अगर हम बात करें, आपके उद्ध्यंती सीता नदी की, तो उद्ध्यंती सीता नदी का छेत्रफल है, आपका 1795 वर्ग किलोमेटर, 1795 में से 1520 वर्ग किलोमेटर एरिया में, आपका क्या है यहाँ पर वनावरण है याने कि कुल आपके 6 तरफल का उद्ध्यंदी सितन अधिया भिरने के कुल 6 तरफल का 84.6 प्रतिशत में क्या है आपका वनावरण है ठीक नेक्स्ट देखिए पहला कोश्टन ये पूछा जाता है कि 36 गड़ राज्य वन विकास निगम की स्थापना कब हुई ये हुआ आपके मई 2001 में इसका मुख्याला है राइपूर में इसके अंतरगत परियोजना मंडलों की संख्या कितनी है परियोजना मंडलों की संक्या है 9, कौन-कौन सा, राजनाद गाओ, रायपूर, कबीरधाम, कांकेर, अंबीकापूर, बिलासपूर, कोर्भा, जगदलपूर और राइगड़, ये टोटल 9 परियोजना मंडल है आगे हम देखेंगे, वन मंडल क्या है, परियोजना मंडल क्या है, अगर अध्योगिक परियोजना मंडल की अगर हम बात करें, तो तीन अध्योगिक परियोजना मंडल है, याने कि, देखिए, कौर्भा, जगदलपूर और राइगड़, याने कि इसमें जो है, जो आपका अब देखिए, वन विभाग की मैदानिक इकाईयां, ये क्या है, छेत्री वन वृत्त, हमारे 36 गड़ में टोटल 6 वन वृत्त है, कौन-कौन सा, एक है राइपूर वन वृत्त, दूसरा है दुर्ग वन वृत्त, तीसरा है बिलासपूर वन वृत्त, चौता है सरगुजा वन वन वृत्त, पांचवा है काकेर वन वृत्त, और छटवा है जगदलपूर वन वृत्त, इन 6 वन वृत्तों में से, छेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा वन वृत्त है आपका बिलासपूर वन वृत्त, और छेत्रफल के आधार पर है सबसे छोटा वन वृत्त, जो कि है दुर्ग वन्वृत्यों में छेत्रफल के आधावे सबसे बड़ा विलासपूल, सबसे छोटा दुर्ग, राइपूर वन्वृत्यों जिसके अंतरगत राइपूर, बलोदा बजर, गरियावन, महासमून, धंतरी, ये पाच वन्वंडल आ रहा है, दुर्ग वन्वृत्यों क दुर्ग बालोद, कवर्धा, राजनांद गाव, खेरागड वन्वृत्यों जिसके नीचे अनुविभाग एवं विस्तार वन्वंडल विलासपूर, टोटल वन्वंडल इसके अंतरगत आ रहा है, और आपके सर्गूजा वन्वृत्यों के अंतरगत छे वन्वंडल, सुरजपूर, बलरामपूर, कोरिया, मनेंदरगड़, जच्पूर, कांकेर के अंतरगत कांकेर, भानुपरतापूर, पश्चिम भानुपरतापूर, केशकाल, दक्षिन, कोंडागाव और नारायन्पूर आ रहे हैं, जबकि जगदलपूर के अंतरगत बस्तर, वीजापू सुक्मा, दंतेवाड़ा, अनुभीभागी, विस्तार वन्मंडल, जग्डलपूर आ रहा है। प्रश्न कुछ भी पूछ सकता है कि अगर प्रश्न पूछेगा कि मूंगेली वन्मंडल जो है यह किस वन्वृत्त के अंतरगात आता है। धमतरी वन्मंडल किस वन्वृत्त क क्या होता है वनों की वैज्ञानिक पधती से प्रबंधन ये कहलाता है आपका कार या आयोजना वनवृत्त जिसमें 36 गड़ के जितने भी वनवृत्त है उनका अगले 10 सालों के प्रबंधन के लिए एक दस्तावेज एक खाखा तयार किया जाता है अगले 10 साल के लिए 36 अगले 10 साल के लिए इसके अंतरगत जो है तोटल 6 वन बंडल आते हैं राइपूर, बिलासपूर, दुर्ग, सर्गूजा, कांकेर और जग्डलपूर यानि कि ये सभी जो आपके वन वृत्त है उनका मुख्याले आप इसे समझ सकते है ठीक तो इसे भी याद रखिएगा कि कार यायोजना के अंतरगत कितने वन वृत्त है बिलासपूर और इंगली जानवर को खा गया, ये किसी इंसान के उपर हमला करके मार दिया, भालू ने किसी इंसान के उपर हमला करके मार दिया, हाथी मानव वसाहट में घुज गये, किसी आदमी को कुचल करके मार दिये, उनके घरों को उन्होंने तोड़ दिया, ऐसे निउस आपको अकसर सुनने के लिए मिलेगा ठीक है तो अगर किसी वन्य प्राणी के कारण जन्हानी होती है जन्हानी याने कि किसी व्यक्ति के मृत्ति हो जाती है तो वन्य विभाग के द्वारा छती पूर्ती सहायता राशी के रूप में 6 लाग रुप प्रदान के जाता है अगर स्थाई रुप से अपंग हो जाता है जैसे कि भालू ने या किसी शेर ने इOFFS की पेर को आपने दास से काट लिया उसका पेर क्या हो गया? पर्मानेंट अपंग हो गया यानि कि उसके पेर को काटना पड़ गया तो ये क्या कहला था इस्थाई अपंगता इस कंडिशन में 2,00,000 रुपे की राशी दी जाती है जन घायल होने पे यानि कि आपके जंगली जानवर के हमला करने से कोई इंसान अगर घायल होता है तो उसे 69,100 रुपे की राशी पशु या देखे पशु हानी होने पे यानि कि अधिक्तम सिमा उसको दिया जाता है और हाथी द्वारा फसल हानी होने पर हाथी जो की खेतों में घुझ जाते है फसल को कुचल देते है तो फसल हानी होने पर 9,000 रुपे प्रती एकड़ की दर से भुगतान किया जाता है इसे भी याद रखना ठीक है नेक्स्ट देखिए नेक्स्ट है तेंदू पत्ता संग्रहन 2023-24 अभी तो 2024-25 का संग्रहन चुरू हो चुका है यहाँ पर 2023 की बात हो रही है तो तेंदू पत्ता संग्रहन 2023 पारिस्रमिक संग्रहन दर ये है 4000 रुपे प्रती मानक बोरा 2023-24 का जबकि 2024-25 का जो संग्रहन है ये 5500 रुपए प्रती मानक बोरा के दर से हो रहा है, ठीक है, पिछला संग्रहन 4,000 रुपए प्रती मानक बोरा के दर से हुआ है, इस सल के बजट में घोशना कर दिया गया है, कि आगामी संग्रमहन, यानि कि 2024-25 में जो तेंदू पत्ता का संग्रहन है, ये 5500 रुपए प्र विशेश, एक तेंदू पत्ते के मानक बोरे में 50,000 तेंदू पत्ते रखे जाते हैं, एक्जाम में पूछा गया, बहुत बार का प्रशन है, कि एक तेंदू पत्ता मानक बोरा, मानक बोरा यानि कि इस्टेंडर साइज, एक इस्टेंडर साइज का बैग होता है, एक बोरा हो इसमें क्या किया जलता है पचास थे रहा जाता है तो ऐसे। पचास थे तेंदू पत्ये 건조 तो गूर्णा है बना armour मानक बोरे में बजटी प्रावधान वित्तिवर्षी दोजार 24-25 में तेंदुपत्ता पारिस्रमिक संग्रहन दर 500 रूपर प्रति मानक बोरा निर्धारित किया गया है 36 गर राज्ज में उत्पादित राष्ट्रिय कृत लगुवन उपज की अगर हम बात करें अब तेंदुपत्ता के सासा धावडा गोंद और कुलुगोंद को भी राष्ट्रिय कृत लगुवन उपज घोशित किया गया है तो 36 गर में कुल तीन प्रकार के राष्ट्रिय कृत लगुवन उपज का संग्रहन किया जाता है देखें केंद्र सरकार के द्वारा जो है टोटल 67 प्रकार के लगुवन उपज का संगरहन किया जाता है, लेकिन वो राज्जे साशना द्वारा घोशित आपके लगुवन उपज है, ये क्या है राश्ची की सेंटरल गवर्मेंट के द्वारा घोशित, तो हमारे यहां सिटमबर 2023 तक की स्थिती में 67 प्रकार के लगू वनुपच का संग्रहन किया जाता है लागू वर्ष 2014-15 से भारत सरकार जन्जातिय मंत्राले द्वारा नियूंतम समर्थन मुल्य घोशित किया गया हर प्रकार के वनुपच का हमारे हाँ जो है समर्थन मुल्य पर 67 प्रकार के लगू वनुपच का संग्रहन होता है ठीक है इनपॉर्टेंट याद रखिएगा यहां क्या लीका 36 गड़ में देश का 74 प्रतिशत 74 प्रतिशत बहुत बढ़ा डाटा है ठीक है पूरे देश का 3 चौथाई लगू वनुपच का संग्रहन हमारे 36 गड़ से होता है 67 प्रकार के लगू वनुपच का संग्रहन हो रहा है ठीक नेक्स्ट है आपका पूर्ण गठित राष्टी बास मिशन इसका प्रारम्ब हुआ था वर्ष 2006 साथ से पूर्ण गठन हुआ 2018 में उद्देश क्या है किसानों की अत्रिक्त आये ही तू गैर गैर वन सरकारी याने क ऐसी भूमी जो की सरकारी नहीं है और नीजी भूमी में बास का छेत्र विस्तार कर क्रिशको के छेत्र में उत्पादित बास का बहतर मुल्य समवर्धन कार्य तथा उत्पादित बास को लंबे समय तक सुरक्षित रखना है बांस के आर्थिक एवं वानिजिक उप्योग की इस संभावना को बढ़ावा देना इस राश्ट्रिय बास मिशन का मुख्य उद्देश्य है यानि कि कोई व्यक्ति अपने नीजी भूमी पर और गैर वन सरकारी भूमी पर जो है बास का रोपन कर सकता है इससे किसानों को अत्रिक्त आये होगी। शे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा टोटल ग्यारा जीले में जो है राश्ट्रिय बास मिशन संचलित है ठेक योजना हाइटेक नरसरी, बड़ी नरसरी, छोटी नरसरी, पौधार ओपन इसको पढ़ लिजेगा ये इतना इंपोर्टेंट नहीं है कितने जीले शामिल है वो इ खेत्र विस्तार, क्रिशको के छेत्र में उत्पादित बास के बहत्र मुल्ले संवर्धन वही चीज़े जो यहाँ पर लिखा हुआ है उद्देश्च कही चीज़ ठीक, नेक्स्ट आगे देखते हैं कैमपा योजना, कैमपा योजना ये क्या है देखिए में गया है कैमपा का पूर्न रूप या पूर्ण नाम क्या है इसका उद्देश क्या है? छती पूर्ती व्रिक्षा रोपन, वनों का विकास, वनों के उत्पादक्ता में व्रिद्धी, वन संरक्षन संबंधित कार्य जो है इस कैमपा योजना के अंदरगत किये जाते हैं जैसे कि सरकार के किसी योजना के तहट वनों की कटाई हुई है तो कैमपा में एक फंड जारी किया जाता है उस फंड के माद्यम से उस छेत्र का चाती पूर्ती करके व्रिक्षा रोपन किया जाता है यह है आपका कैमपा योजना कैमपा योजना के अंदरगत कुल 7 वन मंडल आते हैं केशकाल, धंतरी, कोरबा, कटगोरा, धरमजैगर, बलरामपूर और सरगुजा में 1400 हेक्टेर छेत्रफल में M.P.C.A. इस्थापित किया गया है तो कितने वन मंडल आते हैं, साथ वन मंडल आते हैं, याद रखिएगा, फूल फारम याद रखिएगा, और इसमें क्या होता है, विक्षा रोपन की छतिपूर्ती की जाती है, इतना याद रखना है, ठीक, next देखिए, next है, छतिस गड़ में सनरक्षित छेत्र, जो हम इसमें इन्पोर्टेंट क्या है, ये ध्यान देना, ये आपके वन विभाग के प्रशासनिक प्रतिवेदन से इसे उठाया गया है, कांगेर घाटी जो की बस्तर जिले में है, गुरु घासिदास जिसका विस्तार कोरिया, मरेंद्रगर, सूरजपूर जिले में इसका विस् जो कोश्चन आएगा कि कांगेर घाटी राष्ट्य उद्यान का छेत्रफल कितना है, गुरु घासिदास राष्ट्य उद्यान का छेत्रफल कितना है, और इंद्रावती राष्ट्य उद्यान का छेत्रफल कितना है, अब एक प्रश्न ये पूछ सकता है, कि 36 गड़ में मौ राष्टे उद्यान के अंतरगत कुल कितरा छेतर रफल आता है पूछा जाये तो 2899 इन तीनों को जोड़ देना है 2899 दसमलो शुन्य साथ साथ वर्ग किलोमेटर एरिया 36 गड़ के राष्टे उद्यान के अंतरगत आता है ठेक वहीं पर अगर हम अभ्यरन्यों की बात करे। एक तरफ क्या करेगा? आपके अभ्यरन्यों के नाम देदेगा? दुसरे तरफ जीलों के नाम देदेगा? सुमिलित कीजी आएगा अभ्यारण्यों के नाम देदेगा, दूसरे तरफ वन मंडल के नाम देगा, सुमिलित कीजे करके आजाएगा अभ्यारण्ये के नाम देदेगा, छेत्रफल देदेगा, सुमिलित कीजे करके आएगा ठीक अच्छा 36 गड़ सामान्य अध्यन में जो आपका ग्रंथ एकेडमी की पुस्तक जिसे हम authentic source मानते हैं उसके आधार पर देखें यहाँ पर है आपका भोरम देव अभ्यारन्य भोरम देव अभ्यारन्य का छेत्रफल यहाँ पर लिखा हुआ 359 वर का किलोमेटर जबकि ग् 163 यह 169 ठीक है 163 यह 169 exact data कितना है आपका एक मिनट 163 वर किलोमेटर 163 वर किलोमेटर आपको लिखावा मिलेगा ठीक है जो भोरम देव अभ्यारन्य का छेत्रफल है वो 163 वर किलोमेटर यह आपका ग्रंथ एकेडमी की पुस्तक जिसे हम authentic source मानते हैं उसके आधार पर भो शासनी क्रतिवेदा ने वन विभाग का उसमें अलग से highlight करके दे दिया है कि भोरम देव अभ्यरन्य का छेत्रफल कितना है वो है 359 वर किलोमेटर अब देखो अब question पूछा क्या जाएगा और answer क्या लेगा यह देखने को होगा अगर question आता है तब की बात है बाकी हम देख वोटो कॉपी नोट से ही आपको मिलेगी 2017 के बाद से publishing नहीं हुआ है उसमें यह सारे के सारे छेत्रफल आपको same to same मिलेंगे केवल एक को छोड़ करके यह भोरम देव का भोरम देव का छेत्रफल 163 वर किलोमेटर एरिया है इसका जो है इसमें दिया गया है 159 वर किलोमेट एरिया आता है यहने कि ग्यारा अभ्यार अभ्यार न्यों को मिला करके अभ्यार न्यों कितना है पूछेगा तो 37flix शेत्रके के अंतरगत आता है ग्यारा अभ्यरण्यों के अंत्रगत आता है, ठीक है, टाइगर रिजर्व, टाइगर रिजर्व है, इंद्रावती टाइगर रिजर्व, अचानक मार और उद्यन्ती, ठीक है, यहाँ पर जो है, आपके किस जिले में है, इंद्रावती बीजापूर में है, अचानक मार 555.62 वरगा किलोमेटर एरिया टाइगर रिजर्व के अंतरगत आता है इसमें आपका गुरु घासीदास तमोर पिंगला टाइगर रिजर्व का डाटा शामिल नहीं है किवल तीन टाइगर रिजर्व है अचानक मार आपका उद्धंति सितन अधी और इंद्रावती इन सभी क अंतरगत 555.62 वरग किलोमेटर एरिया आता है छेत्रफल के आधार पर अगर इन तीन की बात करें तो सबसे बाद टाइगर रिजर्व है इंद्रावती उसके बाद है बायोस्फियर रिजर्व हमारे प्रिदेश के एक मात्र बायोस्फियर रिजर्व है अचानक मार अमरकं प्रिदेश का अमरकंटक च्टिजगर का मौगेली और बिलास्पूर यहाँ पर हमारे प्रिदेश के एक मात्र बायोस्षिर रिजर्व है यह मौगेली मरवाही और बिलासपूर 1 मंदल के अंतरगत आता है जिसका 6 त्रफल है चंटो 1050 वरग किलोमेटर एरिया जिसमें से अचानक मार टाइगर रिजर्व कर 914 वर की किलिमेटर वी एरिया इसी में शामिल है, ठीक, उसके बाद next है हाथी रिजर्व, जैसी कि मैंने बताया था, आप लोगो पता है कि 36 गड़ में एक एलिफेंट रिजर्व है लेमरू, लेमरू एलिफेंट रिजर्व, यह जो लेमर रफाल है, 1995.48 वर का किलिमेटर, वैसे ही एक हाथी रिजर्व और है, यह तो गौर्रमेंट के ओफिशल टाटा के हिसाब से ही है, प्रशासनीक प्रतिवेदरिन के हिसाब से, सर्गूजा जशपूर हाथी रिजर्व, जिसके अंतरकत बलरामपूर जीला, जशपूर जीला और सर्गूजा जिला आते है, देखिए, बलरामपूर, जशपूर, सर्गूजा, जबकि कोर्भा, सर्गूजा और आपका, ने, इसमें है बलरामपूर, जशपूर और सूरजपूर, ठेक है, तीन जीले, और इसमें भी यह तीन जीले, कोर्भा, सर्गूजा और जबकि बल्रामपूर जश्पूर और सूरजपूर जीला जो है यह सर्गुजा जश्पूर हाथी रिजर्व के अंद्रगत आते हैं सर्गुजा संभागत के कराण उसका नाम दे दियेगा है सर्गुजा जश्पूर हाथी रिजर्व इसमें देखिए 1143 इसमें तीन चार अगर मगरम सनरक्षन रिजर्व की बात करें, तो कोटमी सुनार मगरम सनरक्षन रिजर्व यह जांजगीर चापा जिले में इस्तित है, चेत्रफल कितना है, 57.03 वर्ग किलोमेटर एर्या, अगर चिडिया घर की बात करें तो दो चिडिया घर है, एक है नंदन वन जू या ज हेक्टेर दिया हुआ है बसे इस डाटे को याद नहीं भी करेंगे चलेगा उपर तरब के जो सारे आकड़े है यह सभी के सभी आकड़े आपके वर्ग किलोमेटर में है ठीक है तो एक कानन पेंडारी हमारे प्रदेश का सबसे बड़ा जू है आपका कानन पेंडारी उसके ब पर मौझुद है रमकोला सूरजपूर में इस्थित है ठीक तो यहां पर में 36 गड़ के आकड़े आपके समाप्त होते है बाकी अगर आप सत्रवी वन इस्थिती रिपोर्ट भारती राज्यों की इस्थिती देखना चाहते है अब इसको कवर कराऊंगा तो वीडियो लंब सत्रवा ISFR रिपोर्ट जो हम इंडियन इस्थेट फॉरेश्ट रिपोर्ट 2021 की बात कर रहे है इस बार इसका सत्रवा संस्क्रण है थोड़ा सा फास्ट बताऊंगा ना मेरे पास भी टाइम लिमिटेशन है इसे जारी करता है भारती वन सर्वेक्षंट दहरादू उत्राख से हुई थी लाश्ट रिपोर्ट केंडरी केडियनेट मंत्री स्री भुपेंद्र यादाँ जी के दोड़ा जारी किया गया अभी मोदी सरकार के नए कैडियनेट मंत्रियों का बटवारा होगा कौन सा विवाब किसको मिल गया है वो भी पता चलगया है तो हो सकता है कि जो नए रिपोर्ड आएगा उसमें जो है नए आपके कैबिनेट मंतरी के नाम आपको देखने के लिए मिलेगा 36 गर्ड के अगर हम भारत के भागुलिक शेत्रफल की बात करें तो 32,82 263 वर्ग किलोमेटर एरिया यह भारत को भारत को भागुलिक शेत्रफल है इसमें से forest cover वनावरण है 7,13789 वरका किलोमीटर जो कि भारत इकुल भगुलिक शेतरwiązल का 21.71 प्रिक्षावरण कि बात करें तो भारत का विक्षावरण है 9- сюжet गिलोमीटर जो कि भारत इकुल भगुलिक शेतरária का 2.91 प्रिक्षावरण अगर आपको थोड़ा था Fast या Speed लग है वीडियो लेक्षर लंबा बनेगा इसलिए थो ऐसा फास्ट बता रहा हूं ठीक अगर हम बात करें पिछले रिपोर्ट की तुलना में इस जो आपका 261 वर्ग किलोमेटर की ठीक है अगर हम सरवाधिक वनावरण की बात करें छेत्रफल के आधार पर और प्रतिशत के आधार पर चेत्रफल के आधार पर है टॉप में मध्य प्रदेश सेकेंड नमबर पर अरुणाचल प्रदेश हमारे छत्तिदगर देश में तीसरे इस्थान पर है 37,000, 660,000, 55,000 और अगर परसेंटेज की बात करें तो पहले नमबर पर है मिजोरम छेत्रफल के आधार पर 77,000 के साथ मध्य प्रदेश टॉप में है और अगर परसेंटेज की बात करें तो मिजोरम राज्य के कुल छेत्रफल के 84.53% आरिया में आपका वनावरन है तो परसेंटेज में फर्ष्ट है मिजोराम, सेकेंड नंबर पर है अरुनाचल प्रदेश और थर्ड नंबर पर है मेगाले, ठीक है इसका परसेंटेज देख लीजिएगा अरुनाचल प्रदेश का 79.33, मेगाले का है 76%, यहाँ पर नोट लिखा हुआ है केंद्र शाशित प्रदे में किन राज्यों में 1.6 में व्रिद्धी दर्ज की गई है, आंध्र प्रदेश में सबसे ज्यादा, 647 वर्ग किलोमेटर एरिया याने की 2.2 प्रदीशत 1.6 में वरिद्धी हुई है, वनावरण में वरिद्धी हुई है, सेकेंड नंबर पर पर है तेलंग ना, थर्ड नं 19 की तुलना में, 2019 की तुलना में हमारा 36 गड़, 2021 में हमारे 36 गड़ में पिछली रिपोर्ट की तुलना में 106 वर्ग किलोमेटर की विद्धिदर जखी गई है, परसेंटेज में है 6.19 प्रतीशत, देश में इस्थाने सात्वा, वनावरण में सरवाधी कमी आई है आपके अर ठीक है, अगर हम 36 गड़ में कुल व्रिक्षावरण की बात करें, व्रिक्षावरण ट्रीक अन्पी डेंसिटी ऐसा भूभाग जिसमें 10 प्रतीशत से कम छेत्र में व्रिक्षो का सगन मंडपाकार आवरण है, उसे व्रिक्षावरण के अंतरकत काउंट किया जाता है, भार अगर आपका 10 गड़ साथ 6 प्रतीशत की व्रिक्षावरण को देखें, वनों को छोड़ करें के व्रिक्षावरण को देखें, तो सरवादिक व्रिक्षावरण है आपके महराष्ट में, ठीक है, छेत्रफल के आधार पर, सेकेंड नमबर पर है राजस्थान, और थर्ड न एरिया है यसी लिये तो वहाँ पर घने आपके विक्ष नहीं है विक्षों का सगन मंदपकार आवरण नहीं है वहाँ विक्ष मौझूद है लेकिन दूर दूर पर इसलिए विक्छावरण खावरण के मामले में राजास्थान 2nd है और अगर परसेंटेज की बात करें तो 1st number पर है केरल 7.26, 2nd number पर गोवा 6.59 और 3rd number पर है हमारा 36 परसेंटेज के मामले में 3.96%. ठीक है अगर मेंग्रोवण की बात करें, मेंग्रोवण के अंतरगत ऐसे 1 छेतर जो की समुद्र तटी ये एरिया में है, ठीक है, समुद्र का जो तटवर्ती एरिया है, वहाँ पर जो वन है, उन्हें कहा जाता है मैंग्रो वन, याने कि आपकी जो नमकीन पानी है, खारा पानी में उगने वाले वनस्पत्ति को मैंग्रो वन के अंतरगत काउंट किया जाता है, तो इसमें ऐसे ज राज्य आएंगे जो कि समुद्र तट से लगे हुए है, जैसे कि गुजरात हो गया, गुजरात, महराष्ट, करनाटक, आपका आंधर प्रदेश, ओडिसा, पश्चिम बंगाल, तमिल नाडू, केरल, ये सभी सभी राज्य जो है, यहाँ पर मैंग्रो वन है, खारा पानी क वनस्पत्ती, तो हमारे इस ISFR रिपोर्ट के अनुसार, हमारे भारत में, आपका 4992 दसमलो 33 वर्ग किलोमेटर एरिया में, मैंग्रो वन का विस्तार है, अगर हम बात करें, राज्य में टॉप कौन सा है, तो वो है पश्चिम बंगाल, यहाँ पर 213 दसमलो 37 वर्ग एरिया, 1175 दसमलो 37 वर्ग किलोमेटर, परसेंटेज 23 दसमलो 54 प्रतिशत, थर्ड नंबर पर है अंडबान निकोबार, 616 दसमलो 45 वर्ग किलोमेटर, परसेंटेज में है 12 दसमलो 34 वर्ग किलोमेटर, कार्बन इस्टॉक का मतलब क्या होता है, कार्बन इस्टॉक का मतलब हो कर सकते हैं, कार्बन के आउशोशन करने की छमता ये कहलाती है कार्बन इस्टोक, देश के जंगल में कुल कार्बन इस्टोक 7204 मिलियन टन होने का अनुमान है, यानि कि हमारे पास इतने व्रिक्ष मौजूद है, इतने वन मौजूद है, जो कि 7204 मिलियन टन का आउशोशन क करते हैं और oxygen उठसरजित करते हैं मनुष्य इसका उल्टा करते है儿 oxygen ले lonter क्रम डग्रolit और पेढ पौध्य और करते FERR Ин approximately कांशार्ण करते number 16 थोड़ते हैंटक्र छोड़ते हैसे पॉड़ता है and मोलरी इतने इतने जंगल इतने मुझारण मौजूद है जो 7204 मिलियन टन कार्बन का आउशोशन कर सकते हैं, 2019 के अंतीव आकलन की तुलना में देश के कार्बन स्टॉक में 79.4 मिलियन टन वृद्धी होने का अनुमान है, यानि कि पिछले रिपोर्ट की तुलना में, कार्बन स्टॉक में वार्षिक वृद्धी 39 यानि कि 49.7 मिलियन टन आपका अनुमानित है सरवाधि कार्बन इस्टोक की स्राज्जी में पूछा जाए तो अरुनाचल प्रदेश में 1024 मिलियन टन का सेकेंड नमबर पर है मद्य प्रदेश 609 मिलियन टन का और हमारे 36 गड़ में इतने वनचेतर है जो कि 496 मिलियन टन कार्बन का आउशोशन करते है और इस कार्बन इस्टोक के मामले में हमारे 36 गड़ देश में तीसरे इस्थान पर है जैसे कि, देखिए, राश्ट्री आयूश मिशन के योजना के अंतरगत, पांच औशधी पौधे, क्रमसह, इस्टिविया, सर्पगंधा, ऐलोवेरा, वच्च और सतावर का क्रिशी करण किया जा चुका है, ज्याने कि यह क्या है, यह औशधी वाले पौधे है, कौन-कौन सा इस्टिविया, सर्पगंधा, ऐलोवेरा, वच्च और सतावर, इनका क्रिशी करण कर दिया गया है, ठीक, चत्तिजगर राज्य आउसदी पादप बोर्ड की इस्थापना 28 जुलाई 2004 को हुई थी, एक्जाम में डिरेक्टर प्रेशन पूछा जाएगा, चत्तिजगर परश्य दोया 24 में हरियर चत्तिजगर योजना के अंतरगत राइपूर दुर्ग कोरबा जिलो में 392 हेक्टेर छेतर में पौधो का रोपन किया गया है, ठीक है, हरियर चत्तिजगर योजना जो की पौधो के रोपन से संब्दित है, चत्तिजगर के हरबल उतपादो महिला केंडर की संख्या कितनी है, दो, कहां कहां पर है, राइपूर रेलवे स्टेशन और स्वामी विवेकनन्द अंतराष्टी है, एरपोर्ट, हमारा एरपोर्ट अंतराष्टी है कहां से हो गया, पता नहीं, ये लेकिन लिखा हुआ है कहां पर, आपका आर्थिक सर्विक्षन कितना है, 10,467 वर्ग किलोमेटर है, जो की देश के कुल बास धारी छेतर का 7 प्रतिशत एरिया कवर करता है, और लाश्ट फैक्ट बचा है, आपका ये, ग्राम जामगाव M, जिला दुर्ग में 100 करोड की लागत से लगू वनुपज केंडरी प्रसंसकरन इकाई की स्थाप पहला फैक्ट तो ये, कि लगू वनुपज केंडरी प्रसंसकरन इकाई कहां इस्थापित की गई है, सेंट्रल गवर्मेंट की बात हो रही है, इस्टेट गवर्मेंट की नहीं, सेंट्रल गवर्मेंट लगू वनुपज केंडरी प्रसंसकरन इकाई कहां पर इस्थापित क किया जा चुका है इन दो फेक्ट वो याद रखना है इसी के साथ आपका 36 गड़ आर्थिक सरवेक्षन का अध्याय आठ वानी की वाला चैप्टर होता है समाप्त किसी प्रकार डाउट हो तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते है चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब त कीजेगा और हाँ वीडियो शॉट चाहिए या लॉंग ये कमेंट करके जरूर बताईएगा ठीक है चलिए